सभी लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों को माध्यिका का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाऊंगा, जो कि आपके एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन ऑलवेज आता है। तो अब हम समझते हैं माध्यिका में कितने टाइप के क्वेश्चन होते हैं और कौन कौन से किस प्रकार के। तो पहला इसमें हम क्वेश्चन का जो इसमें फार्मूला लगता है उसे समझ लेते हैं। माध्यिका में हम पहले समान श्रेणी की तरह पढ़ते हैं, तो उसमें दो टॉपिक चलेगा। जैसे मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पर माध्यिका, और इसी को बोला जाता है मध्य भी, या इसी को बोलते हैं माध्यक। तो अब हम समझते हैं इसमें नंबर एक दो कंडीशन लगता है। नंबर एक, जब संख्या सम हो तब यहां पर हम देखते हैं, तब जो फार्मूला हमारा चलता है वह चलता है माध्यिका बराबर एन बटे टू वां पद प्लस एन बटे टू प्लस वन वां पद, और पूरे का बटे होता है दो। और दूसरा कंडीशन इसमें लगता है जब संख्या विषम हो तब हमारा फार्मूला लगता है माध्यिका बराबर, माध्यिका को हम कैपिटल एम से लिखते हैं, यह लगता है फार्मूला एन प्लस वन बटे टू वां पद। ये तो हमारा श्रेणी के लिए चलेगा। जैसा अब इसमें हम कुछ फार्मूले से लगा लिए हैं तो इस टाइप से कुछ क्वेश्चन समझ लेते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर एक हमारा है, क्वेश्चन नंबर एक हमने लिख दिया two three five seven two eight का माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो अब हम क्या करेंगे, जो भी सवाल रहेगा उसे हम सर्वप्रथम हमेशा आरोही क्रम में लिखेंगे, आरोही क्रम। अब आरोही क्रम में क्या होता है, बढ़ते हुए का संख्या में हमको लिखना है, मतलब पहले छोटी संख्या फिर उसके बाद बड़ी संख्या। तो यहाँ पर हम देखें तो सबसे छोटी संख्या यहाँ दो है, यहाँ भी देखें तो दो है, यहाँ देखो तो तीन है, उसके बाद फाइव है, उसके बाद सेवन है और उसके बाद हमारा एट है। तो यहाँ पर हम देख लें संख्या हमारा कितना है, तो यहाँ पर संख्या देखें एक दो तीन चार पाँच और एक हो गया छः। तो यहाँ संख्या को हम एन से लिखते हैं, ये संख्या आ जाएगी छः, जो कि संख्या हम देखें तो ये संख्या हमारा है सम। तो अब हम देखें तो यहाँ पर हमने माध्यिका के लिए कुछ कंडीशन लिखाया है। जब सम संख्या आता है तो हम ये फार्मूला ओपन करते हैं, तो इस फार्मूले पे हम वैल्यू रख लेते हैं। तो यहाँ पर रखते हैं माध्यिका को हम कैपिटल एम से लिखते हैं, तो हम यहाँ कैपिटल एम बराबर लिख देते हैं। फार्मूला होता है एन बटे टू वां पद और प्लस एन बटे टू प्लस वन वा पद और पूरे का बटे होता है दो। तो अब हम वैल्यू रख लेते हैं, एन का मान है सिक्स, यहां पर रख दिया हमने। यहां भी हम देखें तो एन का मान सिक्स और बटे दो प्लस वन है। ये हिंदी हम हमेशा लिखते रहेंगे जब तक हम उस वैल्यू को रख नहीं देते, और पूरे का बटे है दो। अब यहां पर अगर हम देखें तो इसे हम काट देंगे तो ये तीन आ जाएगा, और यहां पर काट दें दो करने में दो और दो तिया छह, तो तीन और एक हो जाएगा चार और बटे दो। तो ये हो गया हमारा वैल्यू। तो अब हम इसे क्या करेंगे, वैल्यू रख लेते हैं। जैसे हम आगे देखें तो यहां हमारा तीसरा पद है, तो तीसरा पद ये पहला है, ये दूसरा और ये तीसरा, तो इसका मान हमें तीसरा पद का मान आ गया तीन, प्लस यहां लिखा है चौथा पद, अर्थात चौथा पद हम लिखें तो हमारा चौथा पद होगा फाइव, तो हमने यहां लिख दिया फाइव और बटे हमारा है दो। अब इसे हम क्या करेंगे, पांच और तीन को जोड़ लेते हैं तो ये हो जाएगा आठ, और दो से भाग दे देते हैं तो ये आ जाएगा हमारा चार, जो कि हो गया हमारा आंसर। इसी प्रकार हम अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। जैसे यहां पर देखें दूसरा क्वेश्चन, आठ सात नौ पांच दो तीन एक और यहां पर हमने लिख दिया दस। तो यहां पर हम पहले क्या काम करेंगे, इसका माध्यिका निकालना है, तो यहां पर हमें पहले और जो काम करना वो लिखना हमें आरोही क्रम में। तो हम आरोही क्रम में लिखेंगे सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी संख्या एक, उसके बाद यहाँ है दो, फिर तीन और चार तो है नहीं, उसके बाद आ जाएगा पाँच, उसके बाद हम देखें तो छः नहीं है, उसके बाद यहाँ देख लें सेवन, फिर यहाँ पर डबल एट है, इसको भी साथ में लिख लेते हैं एक साथ, उसके बाद यहाँ है नाइन और यहाँ पर हमारा है टेन। तो उसके बाद अब हम देख लें कितनी संख्या है, संख्या को हम स्मॉल एन से लिखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक नौ, संख्या हमारा आ गया नौ, जो कि संख्या क्या हमारा विषम। अब हम यहाँ पर फार्मूला लिखे हैं, जब माध्यिका निकालना है आपको, जब संख्या विषम होता है तो हमारा फार्मूला लगता है माध्यिका बराबर ये होता है एन प्लस वन बटे टूवा पद। तो हम इसे फार्मूले को रख लेते हैं।
ये होता है माध्यिका बराबर कैपिटल एम से लिखते हैं एन प्लस वन बटे टू वां पद। तो अब हम क्या करेंगे, एन का वैल्यू रख लेते हैं यहाँ नाइन और प्लस में एक और बटे है दो। जब तक हम इस पद का मान नहीं लिख देते तब तक हम इस हिंदी को लिखते रहेंगे। तो नौ में एक जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा दस बटे दो वां पद। अब इसे हम क्या करेंगे, दो से भाग देते हैं तो ये पांच आ जाएगा, अर्थात पांचवा पद आ जाएगा। अब हम देखेंगे पांचवें पद का मान कितना, तो ये हमारा सवाल है, ये पहला मान अर्थात पहला पद, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और ये है पांचवा। और हमें पांचवें पद का मान चाहिए तो पांचवें पद का मान कितना है सेवन। ये हो गया हमारा आंसर। हम अगले टाइप का क्वेश्चन समझते हैं जो कि माध्यिका का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब अगला टाइप क्वेश्चन ये हमारे पास, निम्नलिखित बारंबारता बंटन का मध्यक या इसी को बोला जाता है माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो अब समझते हैं, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आपको ऐसे कुछ टेबल दे दिया जाएगा, जैसे एक वर्ग अंतराल रहेगा और दूसरा बारंबारता रहेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, जब ये दोनों वैल्यू हमको दिया रहे तो उसके बाद हम संचयी बारंबारता निकालते हैं। तो संचयी बारंबारता निकालेंगे कैसे, जो बारंबारता दिया रहे उसे हम ज्यों का त्यों लिखते हैं, जितना भी यहाँ संख्या रहे उतना हम यहाँ पर लिख देते हैं। उसके बाद इस जो संख्या है उसको लिख लेते हैं ऐसे। उसके बाद जो ये सामने वाला वैल्यू है उसको जोड़ देंगे, तो ये हमारा सामने वैल्यू है नाइन, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो नौ और छह हो जाएगा पंद्रह। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो ये संख्या है उसे फिर लिख देंगे और उसके बाद सामने वाला वैल्यू उसमें जोड़ देंगे तो पाँच और दो हो जाएगा सात और एक एक हो जाएगा दो। उसके बाद फिर जो संख्या है उसे हम ज्यों का तो लिखेंगे, उसके बाद इसको जोड़ेंगे तो आठ और सात हो जाएगा पंद्रह, दो एक हासिलता हो जाएगा तीन। उसके बाद फिर ये जो संख्या है उसे हम ज्यों का त्यों लिख देते हैं, फिर इसे जोड़ देते हैं तो ये हो जाएगा हमारा टोटल पचास। उसके बाद हम क्या करते हैं, जो ये संचयी बारंबारता में अंत में योग आता है, यदि इन दोनों संग इस पूरे टेबल को आप जोड़ दें तो उसको यन से लिखते हैं, इस पूरे टेबल को जोड़ दो जितना यहाँ संख्या है उतना ही संख्या यहाँ आ जाएगी। इन सबको आप जोड़ दीजिएगा तो भी हमें पचास ही आएगा। तो हमसे क्वेश्चन किया जा रहा है माध्यिका ज्ञात कीजिए, तो माध्यिका बराबर फार्मूला होता है L one plus L two और माइनस एल वन बटे स्मॉल एफ, और यहाँ है एन बटे टू और माइनस में कैपिटल एफ। ये तो हमारा फार्मूला है। इसका मतलब हमें L one L two small F N बटे टू एफ का मान चाहिए, तब हम वैल्यू उसमें रख पाएंगे। तो समझते हैं हमारे पास यहाँ एन का मान है, तो अब हम छोटा छोटा सा सूत्र लगाते हैं, जैसे एन बटे टू पद का मान। अब हम वैल्यू रख लेते हैं, एन का मान हमारा है पचास, इसे हम काट देते हैं और इसे हम काटेंगे तो यह हमारा आ जाएगा पच्चीस दूना पचास, पच्चीसवां पद आ जाएगा। तो आगे हम समझते हैं। अब हम देखें तो जो ये हमारा पच्चीसवां पद आया है, अब हम इससे पहले हम कैपिटल एफ का मान लिखेंगे। अब कैपिटल एफ का मान लिखेंगे तो जो ये जो भी पद आए उससे कम वाला वैल्यू लेते हैं वो कैपिटल एफ का मान, और जो कम वाला वैल्यू लेंगे वह हमेशा संचयी बारंबारता में लेंगे। तो यहाँ पर हम देखें ये है पच्चीस, तो ये है सत्ताईस, इससे हमें कम वाला वैल्यू लेना, तो इसके ऊपर वाला वैल्यू हमारा हो जाएगा कैपिटल एफ का मान। अब हम देखें स्मॉल एफ का मान कैसे निकालेंगे, तो संचयी बारंबारता में देखें तो ये पहला मान था और ये दूसरा, तो दो संख्याओं को यहां से छोड़ के जो तीसरा वाला मान होगा वो हो जाएगा हमारा स्मॉल एफ का मान। अब हम देखते हैं उसके बाद हमें एल वन एल टू का मान चाहिए, तो जो स्मॉल एफ है उसी के सामने वाला वर्ग अंतराल लिया जाता है। तो एक बार फिर समझ लेते हैं कि कैपिटल एफ का मान, स्मॉल एफ का मान और वर्ग अंतराल कैसे लेंगे। तो जो भी यहाँ पद आए पच्चीस है, उससे जैसे हम कम वाला ही मान लेंगे, उससे ज़्यादा मान नहीं लेंगे, और वो मान लिया जाता है संचयी बारंबारता से। तो यहाँ पच्चीस है, उससे कम लेंगे, उससे ज़्यादा नहीं लेंगे। तो यहाँ तो सत्ताईस था, तो इससे हमें कम लेना था, तो हमने ले लिया पंद्रह, और वो हो गया कैपिटल एफ का मान। स्मॉल एफ का मान कैसे, ये पहला और ये दूसरा, दूसरा वाला हमारा कैपिटल एफ का मान है, तो दो संख्या यहाँ से छोड़ देंगे, पहला और ये हो गया दूसरा, तो यहाँ से हमने तीसरा वाला मान लिया स्मॉल एफ का मान। जो स्मॉल एफ का मान होगा वही हमेशा वर्ग अंतराल लेते हैं उसी के सामने का। तो इसे लिख लेते हैं सब वैल्यू। तो यहां पर हम देखें वर्ग अंतराल, वर्ग हमारा वर्ग अंतराल आया है बीस से तीस, तो जो पहला वाला मान होगा वह एल वन का मान होगा, जो दूसरा वाला मान होगा वो एल टू का मान होगा। तो अब हम समझते हैं आगे, उसके बाद हम वैल्यू रखेंगे। तो यहां पर हम देखें हमारा वैल्यू सब मिल चुका है। माध्यिका को हम कैपिटल एम से लिखते हैं, एल वन का मान, तो एल वन का मान है बीस प्लस एल टू का मान वो हमारा तीस, माइनस में यहाँ एल वन तो उसका मान है बीस, और बटे स्मॉल एफ, स्मॉल एफ का मान है बारह, एन का मान हमारा आया था पचास और बटे यहाँ पर है दो, कैपिटल एफ का मान हमारा है पंद्रह। अब इसे हम सॉल्व कर लेते हैं, ये है बीस, तीस में से बीस घटा देंगे आ जाएगा दस, और यहाँ पर हमारा है बटे बारह। यहाँ पर देखें तो दो से भाग देंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस और माइनस में पंद्रह। जो वैल्यू कटेगी उसे हम काट देंगे, जैसे यहाँ दोनों सम संख्या तो दो से काट देते हैं, तो दो से काट देंगे ये आ जाएगा पांच, और इसे काट देंगे तो ये आ जाएगा छः, तो ये आ गया पांच बटे छः।
और यहाँ पच्चीस में से घटा देते हैं, पाँच में से पाँच घटाएंगे वो आ जाएगा जीरो, दो में से एक घटा देंगे वो आ जाएगा एक। अब इसे हम क्या करेंगे, संख्या को गुणा कर देते हैं क्योंकि यहाँ से कोष्टक हटा दिए तो यहाँ हमारा बीस। अब इसका हम गुणा कर लेते हैं तो पाँच गुणा दस में कर देंगे तो पचास आ जाएगा बटे छः। ये संख्या अभी भी कट रही है, दो से काट देते हैं, इसे दो से काट देंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस और इसे दो से काट देंगे तो ये आ जाएगा तीन। तो यहाँ पर हमारा वैल्यू आ गया पच्चीस बटे तीन। अब क्या करेंगे, उसके बाद इससे हम भाग दे देते हैं, तो भाग देंगे तो तीन आठे होता है चौबीस और दशमलव लगा देंगे तो एक बचा था यहाँ जीरो हो जाएगा। तीन से भाग देंगे तो तीन त्रिक का नौ, फिर एक बचेगा दशमलव लगा जीरो हो जाएगा, फिर तीन त्रिक का नौ। तो यहाँ पर अब हम छोड़ देते हैं। अब इन दोनों संख्याओं को जोड़ लेंगे तो बीस और यहाँ पर है आठ, बीस और आठ हो जाएगा अट्ठाईस और यहाँ पर आ जाएगा तैंतीस, अट्ठाईस दशमलव तीन तीन आंसर हो गया। तो यह था हमारा तीसरा टाइप का क्वेश्चन जो कि बोर्ड में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। इस टाइप का एक क्वेश्चन आपका बोर्ड में पूछा जाएगा जो कि चार नंबर में आएगा। तो इसी प्रकार का वीडियो आप पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।